Hello friends, vanrakshak model paper में अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का सार संग्रह हम लेकर आए हैं। इससे पहले वीडियो में हमने एक से लेकर के बीस तक क्वेश्चनों का एक मॉडल पेपर कर लिया था। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का स्थापना दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी तीस मार्च को। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य की राजधानी क्या है? तो राजस्थान की राजधानी का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी जयपुर। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो हमारे यहाँ से लोकसभा की कितनी सीटें हैं? ऑप्शन ए पच्चीस सीट। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के राज्यसभा सीटों, राजस्थान के राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी दस सीटें। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कि राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सरदार गुरमुख निहाल सिंह। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए हीरालाल शास्त्री। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? कमला बेनीवाल, वसुंधरा राजे, तमिलिसाई सौंदरराजन और इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं, क्योंकि हमारी जो पहली महिला राज्यपाल थी वो श्रीमती प्रतिभा पाटिल थी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कि राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी वसुंधरा राजे। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी अशोक गहलोत। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो राजस्थान के वर्तमान में कौन है राज्यपाल? वर्तमान राज्यपाल है कलराज मिश्र। ये यहाँ पर नाम थोड़ा सा मिस प्रिंटिंग हो गई है, कलराज मिश्र। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य के वर्तमान शिक्षा मंत्री कौन है? रघु शर्मा, गोविंद सिंह डोटा डोटासरा, हरीश चौधरी, प्रताप सिंह खचरियावास। तो इसका सही आंसर होगा बी डी कल्ला, चूंकि इन चारों में से भी कोई भी हमारा शिक्षा मंत्री नहीं है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य के किस जिले में राज्य का सबसे बड़ा दुग्ध शीतलन केंद्र है? इसका सही आंसर क्या होगा? जयपुर।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पदनाम कब दिया गया? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1956 में सातवें संविधान संशोधन के तहत दिया गया था। ये कब दिया गया था? 1956 में सातवें संविधान संशोधन के अंदर दिया गया था। इसके बाद था वृहद राजस्थान का प्रधानमंत्री कौन था? तो वृहद राजस्थान के प्रधानमंत्री हुआ करते थे उस समय हीरालाल शास्त्री। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम कब दिया गया? तो इसका जो नामकरण है राजस्थान वो दिया गया था 1 नवंबर 1956 को। इसके बाद राजस्थान में राजनीतिक एकीकरण की प्रक्रिया किस वर्ष शुरू हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा 1948। इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि राज कितने राज, राजवाड़ा एवं क्षेत्रीय राज्यों के एकीकरण से राजस्थान राज्य की स्थापना की गई थी? तो कितनी रियासतें थी उस समय? इसका सही आंसर होगा 19। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान सेवा संघ की स्थापना राजस्थान के वर्धा में किस वर्ष की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा 1919। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य का आकार किस प्रकार का है? त्रिभुजाकार, गोलाकार, विषम कोणीय, चतुर्भुजाकार। तो इसका सही उत्तर होगा विषम कोणीय। इसके बाद नेक्स्ट है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? तो इसका सही आंसर होगा पहला। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितने प्रतिशत है? तो इसका 10 प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत, बारह प्रतिशत और सोलह प्रतिशत में से सही आंसर होगा ग्यारह प्रतिशत, यानी कि दस पॉइंट समथिंग है, दस पॉइंट छः जीरो प्रतिशत है, जो लगभग ग्यारह प्रतिशत मान सकते हैं। इसके बाद राजस्थान का सुमेरपुर नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा सवाई नदी। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा घग्गर नदी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस जिले में वनरोपण शोध केंद्र स्थित है? इसका जो उत्तर होगा, सही उत्तर वो होगा जोधपुर। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान में रेडियो का प्रसारण सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो राजस्थान में सर्वप्रथम रेडियो का प्रसारण कहाँ से हुआ था? इसका सही आंसर होगा जोधपुर। इसके बाद राजस्थान में कहाँ परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा रावतभाटा, चित्तौड़गढ़ जिले में। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग, चीनी वस्त्र उद्योग, सीमेंट उद्योग, वनस्पति घी उद्योग। इसका सही उत्तर होगा सूती वस्त्र उद्योग। इसके बाद नेक्स्ट है किस जिले में राजस्थान राज्य का सबसे प्रसिद्ध स्थल फलौदी स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा फलोदी स्थित है। इसका सही आंसर होगा जोधपुर। इसके बाद नेक्स्ट है कि राजस्थान दुग्ध सहकारी संघ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरासी। इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। धन्यवाद दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे निरंतर इसी प्रकार के मॉडल पेपर आपको मिलते रहे।